पाटन शितरपूर विधाईका श्रीमती पुस्पा देवी के द्वारा धान करेकेंद्र का विदिवत फीता काटका शुभारम किया गया आपको बता दें कि पाटन में धान करेकेंद्र खुलने से पाटन एवं आस पास के किसानों को बहुत बड़ा सहूलियत होगा किसान मजबूरी बस ओने पोने दान पर धान की बिक्री करने को विवश है जो धान का रेट सरकार ने तैय किया है 18 रुपए 68 पैसे के रेट से प्रती क्विंटल धान किसान यहां पर भेज सकते हैं जब इस छेतर में धान कर केंदर नहीं खुला था तो किसान व्यापारियों के हाथ 10, 12, 14 प्रती क्विंटल की रेट से बेच दिया करते थे जो कि किसान खुन पसीना एक करके फसल को लगाते हैं वही फसल तैयार होने के बाद किसानों को सस्ती रेट में धान बेचने को विवश हो जाते हैं धान कर केंदर खुल जाने से किसानों में राहत की सास ली है वही यहां पर उपसित किसानों खुश नजरा रहे हैं पर उपस्थित किसानों ने बोला कि धान करेंद्र sinon M S. नहीं आ रहा है arbitar MARTIN पूष्पा देवी ने बोला कि धान का क्रेंद्र खुलने से किसानों को धान बेचने की सुविधा होगी मानी विधायका श्रीमती पुस्पा देवी ने प्रकंड कार्याले एवं अंचल कार्याले का निरिक्षण किया तो था वहाँ उपस्थित प्रकंड विकास पदादिकारी जिला परिशत बीजेपी कारेकरता एवं भारी संक्या में किसान उपस्थित थे किसानों में हर सुलास देखने को मिला आर नाइन भारत के लिए आनंत कुमार दूबे की रिपोर्ट पलामू जारखन